नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज के ताज़ा अपडेट। दोस्तों Indian Army में आपकी लेटेस्ट भर्ती आई है, ठीक है जी। तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपके आपको Indian Army में निकली हुई लेटेस्ट भर्ती के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके, जिसके अंदर मेल और फीमेल, ठीक है जी, यानी पुरुष और महिला दोनों आवेदन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। क्या आपकी योग्यता रहेगी, क्या आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, किस तरह के आपका इसमें सिलेक्शन रहेगा, और ठीक है जी, इसके बारे में ऑप्शन नोटिफिकेशन को डिटेल से चेक करेंगे और किस तरह से आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, ठीक है जी। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि मैं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों बिना समय वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो आपका ऑप्शन नोटिफिकेशन आया हुआ है, ऑप्शन एडवर्टाइजमेंट आई हुई है। join indian army किसके रिगार्डिंग है, NCC special entry scheme 52 course अक्टूबर 2022, ठीक है जी। इसके अंदर शॉर्ट सर्विस कमीशन रहेगा मेल और फीमेल दोनों के लिए, मेन एंड वुमेन, ठीक है जी, including ward of battle casualty of army person, ठीक है जी। तो इसको हम डिटेल से चेक कर लेते हैं। तो जो महिला और पुरुष अनमेरिड है, जो अविवाहित है, केवल वो ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। एज लिमिट की बात करें तो जिन महिला और पुरुष का जन्म ये देख सकते हो 2 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे और 1 जुलाई 2003 के बीच में हुआ है, केवल वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी एज लिमिट 19 से 25 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें आपका, और जिन कैंडिडेट को एनसीसी सी सर्टिफिकेट है जिनको प्राप्त हुआ है केवल वही अप्लाई करेंगे, और जो अदर हैं उसको यहाँ पे डिटेल दे रखी है, तो उसको हम चेक कर लेते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपकी 1 अक्टूबर 2022 से पहले पहले आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। और जो कैंडिडेट मेल या female battle of war casualty है उन्हें एनसीसी सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, ठीक है जी। यहाँ पे मेंशन कर रखा है, आप इसको चेक भी कर सकते हैं। और वैकेंसीज़ की बात करें तो वैकेंसी आप देख सकते हो एनसीसी मैन में आपकी टोटल 50 पोस्ट है, जिसमें आपकी 45 यानी कि 45 पोस्ट आपकी जनरल कैटेगरी की और 5 पोस्ट आपकी वार्ड ऑफ बैटल कैजुअल्टी की रहेगी। और नेक्स्ट आपकी एनसीसी वुमेन की 5 रहेगी, जिसमें 4 पोस्ट आपकी जनरल कैटेगरी की, 1 रहेगी आपकी वार्ड ऑफ बैटल कैजुअल्टी की, ठीक है जी।
इसके बाद में ट्रेनिंग की बात करें तो जो कैंडिडेट सेलेक्टेड रहेंगे उनकी 49 वीक्स की उनचास हफ्ते की ट्रेनिंग रहेगी। ट्रेनिंग कहाँ पे रहेगी? चेन्नई के अंदर आपकी ट्रेनिंग रहेगी। इसके अंदर आपको फिर आपकी कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग का आपको मिलेगा, इसमें आपको स्टाइफंड और मेनी अदर फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है जी। बात करें आपके promotion criteria and salary structure यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो रैंक दी रखी है, प्रमोशन क्राइटेरिया दे रखा है, लेफ्टिनेंट दे रखी है ऑन कमीशन बेस पे, कैप्टन आपका कंप्लीशन ऑफ दो टू इयर्स का रहेगा, मेजर आपका सिक्स ईयर का है, लेफ्टिनेंट कर्नल आपका थर्टीन ईयर्स का है, कर्नल आपका छब्बीस साल का है। और ये आप अदर डिटेल्स में दी हुई है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चेक कर सकते हैं। वहीं हम पे और रैंक की बात करें तो आप यहाँ पे डिटेल्स है चेक कर लीजिए, इसका इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप जैसे छप्पन हज़ार सौ से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार से आपकी स्टार्टिंग रहेगी और लास्ट में आप ये देख सकते हो ढाई लाख रुपए तक आपकी पर मंथ सैलरी रहने वाली है, ठीक है जी। अदर अलाउंस यहाँ पे दे रखे हैं, इसको भी आप ये चेक कर सकते हैं। अदर अलाउंस में आपको मिनिमम पैंतालीस सौ रुपये पर मंथ से लेकर के दस हज़ार पाँच सौ रुपये तक का वह अलाउंस इसमें दे रखा है। अब बात करते हैं आप फॉर्म को किस तरह से अप्लाई करेंगे। तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे W W W dot join Indian army dot N I C dot in, ठीक है जी। इस साइट पे जाने के बाद में आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स दे रखे हैं, तो ये आप इसको चेक कर लीजिएगा, ठीक है, जिसमें आपकी टेंथ आपकी कैटेगरी वाइज जो सर्टिफिकेट होता है वो और आपके पास होने चाहिए, प्लस टू की सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट यानी कि जो डीएमसी कहते हैं वो ग्रेजुएशन की होनी चाहिए, चाहे आपने वो किसी से स्ट्रीम से करके आर्ट कॉमर्स साइंस है तो उसके लिए आप एलिजिबल है, ठीक है जी। और जो मार्कशीट रहेगी वो ऑल ईयर्स और सेमेस्टर की रहेगी। और जिन कैंडिडेट को एनसीसी का सी सर्टिफिकेट मिला है वो आपके पास डेट ऑफ इशू उस पर अच्छे से मेंशन हुआ होना चाहिए, और आप इधर डिटेल को चेक कर लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। और यहाँ पे आप जैसे मेरिट लिस्ट यानी कि जो आपका सिलेक्शन रहेगा वो आपका इंटरव्यू और मेरिट बेस पे रहेगा, ठीक है जी। अब बात करते हैं फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या है, तो तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट है फॉर्म को अप्लाई करने की। इसके रिगार्डिंग मैंने आपको पहले भी एक वीडियो प्रोवाइड करवाई हुई थी, यदि किसी कैंडिडेट ने अभी तक नहीं देखी है तो वो चेक कर सकता है। फॉर्म आपके स्टार्ट हुए थे पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस से और लास्ट डेट रहेगी तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस, ठीक है जी।
तो ये आप देख सकते हो। और फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, जो कि आपका ब्लू कलर का रहेगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है जी। और दोस्तों फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया और जो अदर डिटेल मांगी गई, यदि आप उसको फुलफिल करते हैं तो यह फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा, ठीक है जी। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मैं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और दोस्तों आपको लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग, army की भर्ती के रिगार्डिंग, कोई एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग, यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स के रिगार्डिंग आपकी कोई क्यूरी है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप मेरे को इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पे SKJobalert 2020 पे फॉलो करके चैनल को सब्सक्राइब करके मैसेज भी कर सकते हो, जिसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है जी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।